सो ये है हमारा राउटर और चलिए मैं इसमें आपको दिखाता हूँ डब्ल्यू पी एस का जो बटन है। सो ये हमारे राउटर में डब्ल्यू पी एस का बटन है। आपको थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा देता हूँ। जब हम इसको दबाते हैं तो नीचे एक डब्ल्यू पी एस जो लिखा हुआ है इसकी लाइट जल जाती है। ये मेरा एक पुराना राउटर है, नेटिस का राउटर है और इसके ज़रिए आज मैं आपको कनेक्ट करके दिखाऊंगा विदाउट पासवर्ड। सो चलिए मैं डब्ल्यू पी एस प्रेस कर देता हूँ और मैंने डब्ल्यू पी एस दबा दिया। देखिए नीचे लाइट भी जल गई डब्ल्यू पी एस की। अब हम चलते हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर। सो मैं यहाँ पर फ़ोन का लॉक ओपन कर लेता हूँ। चलिए, और लॉक ओपन कर लिया है। अब हम यहाँ पर नीचे करते हैं वाईफाई को स्क्रॉल, यानी वाईफाई ओपन कर लेते हैं। सो मैंने ओपन कर लिया। मेरा राउटर अभी इस नाम से आ रहा है जो आपको दिख रहा है, Technology Update. और देखिए यहाँ ये पासवर्ड मांग रहा है, मैंने उस पर टिक किया तो ये पासवर्ड मांगने लग गया। सो चलिए मैं इसको कर लेता हूँ बैक, और बैक करने के बाद अब हम चलेंगे वाईफाई परफॉर्मेंस पे, जहाँ पर कहीं भी होगा उसको ढूंढना आप अपने फ़ोन में। ये जो डब्ल्यू पी एस का बटन यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिख रहा है डब्ल्यू पी एस बटन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए 10 सेकंड के अंदर मैक्सिमम ये कनेक्ट कर लेगा विदाउट पासवर्ड। इसको किसी भी पासवर्ड की ज़रूरत नहीं, यानी किसी भी पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है। सो अभी देखिए ये हमारा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। ये देख सकते हैं आप, बिना पासवर्ड के ये वाईफाई कनेक्ट हो गया है। तो इस तरीके से डब्ल्यू पी एस बटन का यूज करके हम बिना पासवर्ड के कनेक्ट कर कनेक्ट कर सकते हैं। सो आई होप आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक।
और वो जो लाल वाला बटन है उसमें भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक की अच्छी वीडियो लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और देखते रहिए, सीखते रहिए।